हलो काई आपका बहुत बहुत स्वालावे में चैनल के एक और नहीं वीडियो में तो आज मैं वीडियो डालना हूं लगभग 6-7 महीने के बाद में सबसे पहले तो उसके लिए सौरी बहुत ही लंबा गया था मेरे चैनल पर मैं काफी सारी चीजों में फसा हुआ था जिसके रेज और मजल फ्यूल डीटेल में इसके बारे में अभी हम बात करेंगे लेकिन से पहले एक अपडेट देता हूँ अपने चैनल की छोटी सी कि मेरा जो चैनल है जे व्लॉक्स इसको मैंने चेंज कर दिया आपने नाम पर जैतिन सिंग के नाम पर और इसके उपर बहुत ही जल्दी ट्रेवल व्लोगिंग करने वाला हूँ और एक बार जब ट्रेवल व्लॉक्स स्टार्ट हो जाएंगे तो भाई मैं कंटियून रहूँगा और एक के बाद एक के बाद एक वीडियो डालता रहूँगा तो प्लीज आप लोग का सपोर्ट चाहिए और दोसा एक काम कर देना चोटा सा यूटिब के सर्च ऑप्शन में जाओ जतिन सिंग के नाम से यार इस चैनल को ढूंडो जहां पर आपको मिलता है एक बार अंसब्स्राइब करके सब्स्राइब कर लेना ताकि जो चैनल की रैंकिंग है और रीच है यह थोड़ी सी बढ़ जाए और इस सर मास गेनर के साथ में मेली होते किन लोग लिए जो लोग लेक्टोस इंट्रॉलेंट होते हैं जो मदब जो लोग दूद को डाइजस्ट नहीं कर पाते हैं दूसरी बनी ही चीजों को डाइजस्त नहीं कर पाते इवन वे प्रूटीन को भी डाजस नहीं कर पाते हैं उन लोग के लिए होते हैं आपके प्लांट बेस प्रूटीन अनौल तो इसमें सीन क्या है ऐसा नहीं कि किवल वही लोग जो की लेक्टोस इंटॉलेंट है वही इसको यूज करें दोगों सबसे बड़ी बात जब मास गेनर की आती है तो होता क्या है सबसे ज़्यादा इसमें चल ली है तुमारी नकल अगर तुम अभी मार्केट में जाओगे आपको बड़ी बड़ी ब्रेंट की लेबराडा के हैं काफी सारी चीज़ों के दूसरा यहां पर अगर आप देखें तो इनके लेबल पर भी मेंशन कर रखा है डेरी फ्री मींस वही मिल्क वाली चीज़ों के अंदर यूज नहीं हुई है लुटीन फ्री साथ में केलस्ट्रोल फ्री केलस्ट्रोल कर देखो सीन क्या है जब भी आप मास गेनर यूज करते हो ना उससे आपका बैट कलस्ट्रोल भी धीरे धीरे बढ़ता रहता है उस पैट में होता क्या है आपको लाइक उसमें जो मिल्क यूज के जा रहा है वो अच्छी वालिटी का नहीं होता है तो यह नहीं है कि गेनिंग के चक्कर में आपने अपने बैट क्रेस्ट्रोल बढ़ा लिया जैसे जंक फूट खाका के बढ़ा लेते हैं लोग कि भाई मोटा ही तो होना है लोग इस तरीके सो जाते है तो वो चीज गलत है यहां पर आपको मिल जाता बिल्कुल नेचर र है और मैं इसको ट्राइ कर चुका हूं काथिवार और यह मीठा नहीं है या इस ने बॉक्स पर तो मैंशन नहीं किया नो शुगर बट इसमें रीवर नहीं था यह मीठा नहीं था आपस्प्छी टॉकलेट बिल्कुल या य्यूस कि हैं तो भाई वह बिलकुल इतने मीठे ह 6 calories 45 gram protein and 225 gram carbohydrates जो की good है good carbohydrates good carbs जो की आपको मिलब आपका ब्रेट कलेस्ट्रोल नहीं बढ़ाएंगा दोसरा जो 45 gram protein लिख रहा है I don't think so यह 45 gram होगा एक scope के अंदर बेकास मास गिनस के अंदर योजले जो protein होता है ना वो 15 से 20 gram होता सुप पन नहीं होता है अगर आप पीछे की तरह देखें तो यहाँ पर लिख रहा है protein on dry basis 15 gram अगर आप इसको milk मिले रहे हैं तो वहीं आपको एक glass दूद के अंदर 9 gram protein नौन मिल जाता है तो वो add up हो जाएगा और पानी में ले रहे होता आपको 15 gram protein मिलेगा अचली यह एक mass gainer है protein है नहीं तो इसके अंदर protein आपको जादा नहीं मिलता किसी भी mass gainer को ले लो उसमें आपको protein जादा नहीं मिलने वाला है उसके साथ में इसके साथ मेरे को मिली है यह दो गोलिया जो की एक है आपको muscle fuel और दूसरा है rage यह दोनों की दोनों ही natural test boosters है तो देखो natural test booster का काम क्या है natural test booster बना किस चीज़ से होता पहले आपको मैं यह बताता हूँ सफेद मुसली हुआ आपका शिलाजीद extract हुआ आपको इसके अंदर गोक शुरू हुआ और भी ऐसे कुछ चीज़ होते है एक तो इसमें शायद muscle fuel है कि इसमें इसके अंदर आमला extract भी है और भी काफी सारी चीज़ें है इसके अंदर शिलाजीद extract गोक शुरू अश्वगं काफी सारी चीज़ें इसके अंदर आपको मिल जाते हैं जो कि है आपकी नेचरल टेस्ट बूस्टर मेरे काफी फ्रेंड है जिन्होंने नेचरल टेस्ट बूस्टर यूज किया है और उनका यह कहना है कि हमें जरा सा भी गेन नहीं मिला कुछ भी हमारी बॉड़ी के उपर नहीं आया नेचरल टेस्ट बूस्टर को यूज करके तो देखो सबसे पहली बात भाई यह नेचरल टेस्ट बूस्टर से हैं यह कोई इंजक्टेबल नहीं है स्टिरॉइट्स नहीं है जो कि आपकी बॉड़ी में एकदम से बहुत ही जमीन आस्मान का डिफरेंस लाके अगर वो एवरेज जो लिमिट है 500 से बिलो आता है ऐसी गोलियां यूज करो रिजल्ट तुमें मिलेगा बट अगर वो तुम्हारी बॉड़ी पहले से बहुत ज्यादा अगर टेस्ट बन रहा है तो तुम लोग अगर ऐसी गोली लेते भी हो तो कुछ परसेंट इंक्रीज जितना अगर आपकी बॉड़ी पहले सा अगर कम बना रही है और तब आप टेस्ट उसको बूस्ट करें तो मिलने वाला है तो इस वीडियो को ही समप करते हैं तो पहले एक बार फिरसे मैं आपको बताएता हूँ सारे प्रोड़क्स के नाम जो कहीं है आपका रेज, बहुत गीन मैंने भी कर रखा है क्योंकि बिकाज मेरे को ना श्रेड़ेट बॉड़ी पसंदी नहीं है मेरे को पसंद है यूज गाय चोड़ा सा बंदा जो अराम से चलता रहे वो श्रेड़ेट पतली वाली मसल कटिंग वाली बॉड़ी वो खुद परसंदी है हाँ मैं य दोसके साथ मैं शेयर करो जो लोग बंदे पतले हैं और चाहते हैं नीचरली अपनी बॉड़ी को ग्रो करना उन तक इस बॉड़ी को जरूर से पहुचा देना और सब्सक्राइब कर लो यार क्योंकि जल्दी ही इसको पर मैं रेगलर होने वाला हूं और कुछ ट्रेवल से लिलेटेड और बाइकिंग से लिलेटेड कुछ ऐसी वीडियो आने वाली हैं आने वाले एक से डिर महिने के बाद में